भारत से हाल ही में दुश्मनी मोल लेने वाले नेपाल ने चीन के दबाव में आकर भारत के खिलाफ फिजूल की कारवाई करने से इंकार किया है नेपाल ने हमेशा चीन के अपने देश में हसनक शेप से इंकार किया है लेकिन चीन की एक हरकत ने साफ कर दिया है कि नेपाल के प्रिधान मंतरी केपी शर्मा ओली चीन की ही बातों में आकर भारत थे खिलाफ इस तरह की कारवाईया कर रहे हैं पता चुना है कि लद्दाक में पीछे हटने की बात कहकर पीछे नहीं हटने वाले चीन ने अब लिपुलेक हिलाके में LAC के पार अपने 1000 सेनिकों को तैनात कर दिया है लिपुलेक हिलाका भारत नेपाल और चीन की सीमा को मिलाने वाली जगे है जो पिछले दिनों से काफी चर्चा में है जहनकारी के मताबिक चीन ने सेनिकों के एक बटालियन मतलब की करीब 1000 जवान लिपुलेक के पास तैनात कर दिये है अलंके भारत के भी उतने ही जवान सीमा पर तैनात है लिपुलेक पास वही इलाका है जहां से भारत ने मांसरोबर यात्रा के लिए नया रूट बनाया है ये पिछले दिनों तब चर्चा में आया था जब नेपाल ने यहां भारत के बनाई 80 किलोमीटर के सड़क पर एतराज जताते हुए नया नक्षा जारी कर दिया था जिसमें लिपुलेक, लिम्पियाधुरा और काला पानी को अपना इलाका दिखाया है इन इलाकों के जरिये नेपाल ने भारत के करीब 395 किलोमीटर के एरिया को अपना दिखाया है अब नेपाल के साथ साथ इस सीमा पर चीन भी अपनी बढ़त बनाने मिल गया है आपको बता दे भारत और चीन के बीच में पिछले करीब 3 महिने से गतिरोध जारी है लदाक में भारत चाहता है कि चीन अपनी मई से पहले वाली पोजीशन पर लोट जाए लेकिन चीन इसके लिए कताई तयार नहीं है यही विवाद है जो इतना बढ़ चुका है कि अब भारतिय सेना लदाक को सियाचिन बनाने के तयारी कर रही है